येशु जब पहार से नीचे उत्रा तो बहुत सारे भीड उनके पीछे पीछे आए वहें पर एक कोड़ी ब्यक्ती भी था कोड़ी का मतलब कोड़ी बिमार से ग्रस्थ ब्यक्ती और वह ब्यक्ती येशु के सामने आया और जुख कर कहने लगा तब यदि तो चाहे तो मुझे ठिक कर सकता है इस पर येशु ने कोड़ी पर हाथ बढ़ा कर छुआ और कहा बिस्टे ही मैं चाता हूँ ठिक हो जा और तद काल कोड़ी का कोड़ जाता रहा फिर येशु ने उससे कहा देख इस बारे में किसी से कुछ मैं कहना और जाकर याजब को दिखा फिर मुशा के आदेश के अनुसार भेट चड़ा का कि लोगों को तेरे ठीक होने की साक्षी मिले फिर वा मनुस्य महा से चला गया परमिश्र को धनिवाद देते हैं कर दो कर दो कर दो दो